नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak पे रिजल्ट एनालिसिस और बात करेंगे HCL टेक्नोलॉजीज और विप्रो के नतीजों की जो बाजार बंद होने के बाद आए हैं। टीसीएस के नतीजों के बाद उम्मीदें बहुत ज्यादा बढ़ गई हैं IT sector से। HCL टेक्नोलॉजीज के नतीजे अनुमान से बेहतर डिलीवर हो गए। जी हाँ, मुनाफे की फिगर तीन हज़ार चार सौ नवासी करोड़ रही है जो कि तीन हज़ार दो सौ तिरासी करोड़ से बढ़ी है। 6.3% की growth quarter on quarter basis पे अनुमान से बेहतर। आय चौबीस हज़ार छह सौ छियासी करोड़ रही है जो कि तेईस हज़ार चार सौ चौंसठ करोड़ से बढ़ी है। 5.2% की ग्रोथ यहां पर देखने को मिल रही है और यह आंकड़ा भी बेहतर है। कामकाजी मुनाफा, तस्वीर यहां बहुत बढ़िया पेश हुई है। तीन हज़ार नौ सौ बानवे करोड़ से बढ़कर सीधा एबिट की फिगर चार हज़ार चार सौ सत्ताईस करोड़ पहुंच गई है, यानी कि लगभग 11% का इजाफा है। एक्सपेक्टेशन था चार हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ का एबिट का, तो एबिट की फिगर बहुत बेहतर आई है। मार्जिन कंपनी ने डिलीवर किए हैं 18% के, जो बीती तिमाही में थे 17%, यानी कि 1% की ग्रोथ मार्जिन पे भी दिखाई दी और मार्जिन को ही प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ऐसे में IT कंपनियों के लिए। इसीलिए कहा जा रहा है कि HCL टेक्नोलॉजीज के नतीजे इन पैरामीटर्स पे अच्छे हैं। डॉलर आय तीन हज़ार पचास, तीन हज़ार पच्चीस मिलियन यूएस डॉलर से बढ़कर तीन हज़ार बयासी मिलियन यूएस डॉलर रही है, तो ये भी ठीक। क्वार्टर टू में कांस्टेंट करेंसी आय ग्रोथ जो है वो HCL टेक्नोलॉजीज ने 3.8% डिलीवर की है। एट्रिशन रेट 23.8% का है, ये इंडस्ट्री स्टैंडर्ड्स के हिसाब से ज़्यादा है, लेकिन इसमें कोई बदलाव हुआ नहीं तिमाही दर तिमाही आधार पर। दस रुपये प्रति शेयर के अंतरिम डिविडेंड की भी घोषणा कर दी। HCL टेक्नोलॉजीज के केस में गाइडेंस ये बहुत इंपॉर्टेंट थी और एफ वाई ट्वेंटी थ्री की गाइडेंस में बदलाव किया गया है। पहले तो कंपनी ये कह रही है कि सर्विस रेवेन्यू ग्रोथ 16 से 17% बढ़ने का अनुमान है इन कांस्टेंट करेंसी टर्म्स, लेकिन जो बहुत हाईलाइटेड पॉइंट था इस नतीजों का वो था ये कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री में आय ग्रोथ गाइडेंस को बढ़ा दिया। 12 से 14% लेकर चल रहे थे, उसको बढ़ाकर 13.5 से 14.5% कर दिया, तो आय बढ़ने का अनुमान कंपनी ने बता दिया। इसके अलावा मार्जिन गाइडेंस बैंड को श्रिंक कर दिया, उसको घटा दिया। 18 से 20% पहले दिया गया था मार्जिन का बैंड, उसको घटाकर 18 से 19% कर दिया है। पर ओवरऑल पिक्चर देखोगे तो जितना अनुमान था उससे बेहतर नतीजे HCL टेक्नोलॉजीज ने पोस्ट कर दिए हैं। दूसरी साइड विप्रो, यहां पर नतीजे थोड़ा सा मिस हैं, लेकिन मैं फिर भी कहूंगा पिक्चर उतनी ज्यादा डैमेज हुई नहीं विप्रो के केस में। हाँ, लेकिन जितना अनुमान कर रहे थे उतना डिलीवर नहीं कर पाई कंपनी। मुनाफे की फिगर दो हज़ार छह सौ उनसठ करोड़ रुपए वर्सेस दो हज़ार पाँच सौ तिरसठ करोड़ रुपए, 3.7% की ग्रोथ दिखाई दे रही है। आय जो है वो इक्कीस हज़ार दो सौ पचासी करोड़ से बढ़कर बाईस हज़ार तीन सौ तिरसठ करोड़ रुपए हुई है, लेकिन एक्सपेक्टेशन थी कि एटलीस्ट बाईस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए डिलीवर करे विप्रो, वैसा हुआ नहीं। कामकाजी मुनाफा जो है उसमें 6.2% का इजाफा देखने को मिला है, 3,380 करोड़ की फिगर पोस्ट हुई है, लेकिन एक्सपेक्टेशन थी कि 3,414 करोड़ के आसपास की फिगर आएगी। मार्जिन 15.11% रहे हैं और 15.2% एक्सपेक्टेड थे, तो इन लाइन कहूंगा कोई बहुत बड़े फायरवर्क्स नहीं डिलीवर हो पाए हैं। डॉलर आय दो हज़ार सात सौ सत्तानवे पॉइंट सात मिलियन रहे हैं वर्सेस दो हज़ार सात सौ पैंतीस पॉइंट पाँच मिलियन, टू पॉइंट थ्री परसेंट की ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो वही बात है कि थोड़ा सा मिस, कोई बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटमेंट भी नहीं और कोई बहुत बड़े फायरवर्क्स भी नहीं। और कांस्टेंट करेंसी आई ग्रोथ जो है फोर पॉइंट वन परसेंट रही है। एट्रिशन रेट बाईस पॉइंट सात परसेंट से बढ़कर तेईस परसेंट। तो अगर कंपेयर करोगे दोनों को तो एचसीएल टेक्नोलॉजीज के नतीजे बेहतर दिखाई दे रहे हैं और विप्रो के थोड़ा इनलाइन या फिर स्लाइटली मिस मैं कहूँगा कि विप्रो के नतीजे आते हुए नजर आए। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई हो तो प्लीज़ और प्लीज़ लाइक का बटन जरूर दबाएं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बिजनेस जगत के तमाम अपडेट्स के लिए आप जुड़े रहें biz tak के साथ। नमस्कार।